ओम ओम मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। ॐ शान्ति शान्ति। अध्याय आठ, श्लोक नंबर सत्रह। सहस्रयुग पर्यन्तम अहायत ब्राह्मणा विदु रात्रिं युग सहस्रांतां ते अहोरात्र रात्रविदा जना। भगवान कहते हैं, हे अर्जुन, ब्रह्मा का जो एक दिन है उसको एक हजार चतुर्युगी तक की अवधि वाला और रात्रि रात्र को भी एक हजार चतुर्युगी वाला अवधि वाली है। जो पुरुष तत्व से जानते हैं वे योगी जन काल के तत्व को जानते हैं।
अव्यक्त अव्यक्तात्र व्यक्त अव्यक्तातात व्यक्तज्ञा सर्वा प्रभवन्ति अहरागमे रात्रागमे प्रलीयन्त्रे तत्र एव अव्यक्त संयते। भगवान कहते हैं, इसलिए वे भी जानते हैं, वे ये भी जानते हैं कि संपूर्ण चराचर भूत ब्रह्मा के दिन के प्रवेश काल में अव्यक्त में, अव्यक्त से अर्थात ब्रह्मा के सूक्ष्म शरीर से उत्पन्न होते हैं और ब्रह्मा की रात्रि में प्रवेश काल में उस अव्यक्त रात शरीर में सूक्ष्म में लीन हो जाते हैं। यहाँ भगवान कृष्ण ये अर्जुन को बता रहे हैं कि जितने भी भोग पदार्थ हैं, जितने भी जीव जगत है, जो दृष्ट सिर्फ़ परमात्मा की सृष्टि दृष्टिगत है, दृष्टिगोचर होती है, ये कितनी ही उम्र इनकी बड़ी हो या छोटी हो, लेकिन सबका आवागमन है, आते हैं और जाते हैं। कोई कम उम्र, किसी की कम उम्र हो, किसी की छोटी उम्र हो। अब वो एक साधारण से कीट पतंगे से लेकर ब्रह्मा तक, एक साधारण कीट पतंगे से लेकर भगवान कहते हैं साधारण कीट पतंगा। अब ऐसे ऐसे कीट पतंग होते हैं, तमाम तरह के वायरस होते हैं, तमाम तरह के ये अमीबा होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, जिनकी उम्र बहुत कम होती है और उस छोटी सी उम्र में एक आध सेकंड में उनकी जन्म भी हो जाता है, संतान को जन्म भी दे, जवानी भी आ जाती है, संतान को जन्म भी दे देते हैं, बुढ़ापा भी जाता है, मौत भी हो जाती है। लेकिन उम्र कितनी होती है? एक या दो सेकंड। अब कितने कीट पतंगे आप देखो जिनकी उम्र बहुत कम होती है, लेकिन उतने में ही उनका सारा कुछ जन्म भी हुआ, बाल्यावस्था भी आई, किशोर अवस्था भी आई, जवानी भी आई, संतान को भी जन्म दिया, बुढ़ापा आया, मौत हो गई, लेकिन वो उम्र बहुत कम है। ऐसे ही भगवान कहते हैं अब इन कीट पतंगों से लेके ब्रह्मा तक चले जाओ तो ब्रह्मा की भी एक आयु है, ब्रह्मा की भी आयु है और ब्रह्मा भी जन्म और मृत्यु को प्राप्त होते हैं। आवागमन उनके लिए भी आवागमन लगा हुआ है। उनका जन्म भी है, उनकी मौत भी है। अब ब्रह्मा की जन्म मृत्यु के बारे में कहते हैं कि चार युग जो हमारे गणना में आते हैं, चार युग, सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग, ये चारों युग मिला दो तो इसे कहते हैं चतुर्युगी। चारों युग को मिला के एक कहते हैं चतुर्युगी चतुर्युगी। और ऐसे एक हजार चतुर्युगी मिला दो, एक हजार चतुर्युगी, ऐसे एक हजार चतुर्युगी मिला के ब्रह्मा का एक दिन होता है। और एक हजार चतुर चतुर्युगी मिला के ब्रह्मा की एक रात होती है। सोचो, कल देखेंगे, अगर मेरे इसमें मिलेगा तो कल मैं बताएँगे कितने लाख वर्ष होते हैं। तो चारों युगों का बीतना और एक हजार चतुर्युगी ब्रह्मा का एक दिन और एक हजार चतुर्युगी ब्रह्मा की एक रात्रि। तो और ऐसे ब्रह्मा की आयु कितनी बताई? सौ वर्ष। सौ। अब सौ कौन से? कि एक दिन चौबीस घंटे की एक रात दिन जो उनका हुआ, चौबीस घंटे का एक रात और दिन, वो कितने में हुआ? दो हजार चतुर्युगी। एक रात दिन उनका हुआ दो हजार चतुर्युगी। अब ऐसे सोच लो, अब ये तो एक दिन का हुआ, फिर उनके तीन से पैंसठ दिन, फिर एक साल हुआ, फिर साल सौ साल, कितनी लंबी उम्र। यानी अगर इतनी लंबी उम्र के बाद भी, सौ वर्ष के बाद भी ब्रह्मा जी की मौत होगी। ब्रह्मा जी प्रकट हुए तो ब्रह्मा जी की मौत भी होगी। वो भी आवागमन से मुक्त नहीं है। उम्र छोटी हो बड़ी हो, लेकिन उम्र है। उसी तरीके से कहते हैं जब ब्रह्मा जी रात्रि को सोते हैं, ब्रह्मा जी जागते हैं तो ये सृष्टि पैदा होती है। ब्रह्मा जी के जागने से ये सृष्टि पैदा होती है और ब्रह्मा जी के सोने से सृष्टि का प्रलय होता, सर्ग। सर्ग सर्ग होता है जागने से और लय होती है, प्रलय होती है सोने से। जब ब्रह्मा जी सोते हैं तो प्रलय हो जाती है, ब्रह्मा जी जागते हैं तो नई सृष्टि हो जाती है, सर्ग हो जाता है।
ऐसे ही जब ब्रह्मा जी की सौ वर्ष की उम्र पूरी होती है तो महाप्रलय होता है। जब महाब्रह्मा जी की मौत हुई तो महाप्रलय, और फिर दोबारा फिर ब्रह्मा की सृष्टि हुई, ब्रह्मा का फिर दोबारा जन्म हुआ तो फिर महासृष्टि या महासर्ग महासर्ग कहते हैं उसे। तो भगवान कहती है कितने ये जितने भी उम्र किसी की कम हो ज़्यादा हो, ये सारा का सारा क्या होता है कि बनने बिगड़ने वाला है। समय के काल के अंतर्गत आता है, काल का ग्रास बनेगा, मृत्यु का ग्रास बनेगा। तो भगवान का मुख्य इशारा यहाँ क्या है कि ये सारा तो काल का चक्र है, लेकिन परमात्मा जो है वो कालातीत है, जन्म मृत्यु से पर मुक्त है। अब देखो हम आप भी हैं, हम जाग सोते हैं तो एक स्वप्न शुरू हो जाता और स्वप्न शुरू हो जाता, और जब जाग सोते हैं तो स्वप्न शुरू हो जाता और जागते हैं तो स्वप्न खत्म हो जाता। सोते हैं स्वप्न खत्म, जागते हैं स्वप्न खत्म, जाग खत्म हो जाता जागने पर, सोने पर। तो अब वो स्वप्न एक छोटा सा भी स्वप्न है, जो कोई भी स्वप्न कहते हैं पाँच सात मिनट से बड़ा स्वप्न नहीं होता है, लेकिन उस छोटे से स्वप्न में भी आदमी कितना कुछ देख लेता। जवान जवान हो जाता, शादी हो जाती, बच्चे हो जाते, बूढ़ा हो जाता और मौत भी हो जाती। छोटे से स्वप्न में भी आदमी का पूरा का पूरा जीवन की कहानी देख लेता, पूरा पूरा जीवन देख लेता। अच्छा, फिर दूसरी तरफ देखें, हम जब वो जागते हैं तो जो बाहर का संसार हमें दिख रहा है, ये संसार जो दिख रहा है जागने पर, और जब हम सोते हैं तो संसार खत्म हो जाता, प्रलय हो गई। कुछ मालूम होता है कहीं कुछ कुछ अच्छा हुआ बुरा हुआ, कुछ भी हो, अच्छा बुरा सुख दुख कब तक है? जब तक जागृत में है। जहां जागृत से हम सुसुप्ति में गए तो ना कुछ अच्छा है, ना कुछ बुरा है, ना कुछ सुख है, ना कोई दुख है, ना किसी की जन्म है, ना किसी की मृत्यु है।
कहते एक राजा का बेटा बीमार पड़ा, इकलौता बेटा, एकमात्र बेटा उसका इकलौता। राजा बेटे के पास बैठा और दुखी, क्योंकि डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया कि अब ये बचेगा नहीं, कोई उम्मीद नहीं है। तो राजा और रानी बच्चे के पास सिराने बैठे हुए और उसकी मृत्यु की प्रतीक्षा में बड़े उदास, दुखी, तनावग्रस्त, निराश, क्यों बच्चे की मौत होने वाली तो बच्चे के पास बैठे हुए। बच, राजा कुर्सी पर बैठा था, एक आराम कुर्सी पर बैठा था, तो राजा को ऐसे अचानक लेटे लेटे नींद आ जाती। आराम कुर्सी पर लेटा था तो उसे नींद आ जाती। और जब राजा को नींद आ जाती तो राजा देखता कि राजा का तो अभी नया नया विवाह हुआ, राजा का नया विवाह हुआ और राजा को एक नहीं सात संतानें हुई, सात संतानें हुई और सब तरह से सभी संतानें बहुत हृष्टपुष्ट हैं, सुखी हैं, स्वस्थ हैं, राज का संचालन अच्छा करती है और राजा बड़ा खुश है कि अब मेरा राज सुरक्षित है क्योंकि एक नहीं हमें सात संतानें हैं और मेरा बुढ़ापा भी सुरक्षित है कि मुझे सात बेटों का सहारा है, सात बेटों का सहारा है और ये सातों बेटे बड़ा बड़ा पराक्रमी है, बलवान है। जब राजा अपने सात बेटों के सुख में था, सब तरह के सुख, सब तरह की सुविधा, सब तरह की अनुकूलता, अचानक जो बा, बालक बाहर लेटा हुआ था उसकी मौत हो जाती। और जब उसकी मौत हो जाती तो रानी रोने लगी, चीखने लगी। रानी का रोना चीखना सुन के राजा जो आराम कुर्सी पर लेटा हुआ था उसकी नींद खुल जाती, स्वप्न टूट जाता, आंख खुली। और जब आंख खुली तो अब राजा रोना रहा, अब रोना रहा, उसकी आंखों में आंसू नहीं। रानी को लगा शायद बच्चे का सदमा इसे इतना ज्यादा हो गया, बच्चे की मौत का सदमा इतना ज्यादा हो गया, इसे बर्दाश्त ना कर पा रहा, इसलिए इसकी स्थिति ऐसी हो गई ना रो रो नहीं पा रहा।
राजा को जब कहा रानी ने कि बेटे की मौत हो गई और आप ऐसे शांत बैठे हुए, बेटे की तो मौत हो गई। राजा कहने लगा, मैं यही सोच रहा, मैं किसके लिए रोऊं? मैं इस बालक के लिए रोऊं या जो अभी स्वप्न में सात थे उनके लिए रोऊं? जब मैं स्वप्न में था, उन सात बेटों के सुख में था, तो इस बाहर के बेटे की मुझे कोई खबर नहीं थी, इसका कोई स्मरण नहीं था। और जैसे तुमने रोना शुरू किया तो मेरी आँख खुली तो वो सात की मौत हो गई, सात खत्म हो गए। वो एक नहीं सात थे, सातों की मौत, वो सुख से हम वंचित हो गया। अब किसके लिए रोऊं, इसके एक के लिए या उसके लिए? जब स्वप्न में थे तो स्वप्न कहते सुकाले सत्यवत भांति। जब हम स्वप्न देखते हैं तो स्वप्न में झूठा नहीं लगता, स्वप्न सच लगता। स्वप्न को स्वप्न कब कहते हैं? जब जाग जाते। जब जाग जाते तब कहा वो झूठा था, ये सच है। जब जागृत में है तो जागृत सच लगता है, और जब स्वप्न में जाते हैं स्वप्न सच लगता है। लेकिन जितना स्वप्न झूठा है उतना ही जागृत भी झूठा है। जितना स्वप्न झूठा है उतना जागृत भी झूठा है। जिस स्वप्न में हमने जितना मेरा तेरा बनाया, ये मेरे ये पराए, अपने पराए, सुख दुख, वो स्वप्न में जो बनाए वही जागृत में जो बना रहे, वो दोनों ही झूठे। ना यहाँ कोई अपना है, ना कोई अपना पराया है, ना यहाँ कोई सुख है, ना कोई दुख है, ना कोई संयोग है, ना कोई वियोग है। इसलिए भगवान कहते हैं जितने भी दुख के जो कारण हैं, वो दुख के कारण क्या है? संयोग वियोग। हमने जो पकड़ा है, पाया है, मिला है, उसे हम छोड़ना नहीं चाहते। और अब चूंकि हमारी तादाद, हमारी आसक्ति शरीर के साथ है कि मैं शरीर हूं, मैं शरीर हूं तो शरीर का जन्म हुआ है, और शरीर में किशोर अवस्था आएगी, जवानी आएगी और बुढ़ापा भी आएगा। अब कोई आदमी चाहता नहीं कि बुढ़ापा आए, लेकिन आएगा। चाहता कोई नहीं बुढ़ापे को आना, लेकिन बुढ़ापा आएगा। और बुढ़ापा आएगा, बीमारी आएगी तो मौत भी होगी, लेकिन कोई मरना नहीं चाहता। और जो शरीर से संबंध है, शरीर का कोई पिता है, कोई पुत्र है, शरीर का कोई पत्नी है, पति है, भाई बहन, जो जो शरीर के संबंध हैं, वो शरीर के संबंधों से भी संयोग वियोग होगा।
शरीर की कोई पत्नी है तो पत्नी की मौत होगी, पति है तो पति की मौत होगी, शरीर का कोई पिता है तो पिता की मौत होगी, माँ है माँ की मौत होगी, पुत्र है तो पुत्र की मौत होगी। जो जो शरीर के साथ हमने संयोग जोड़े हैं, वो संयोग भी वियोग में बदलेंगे, वो मिले हुए भी बिछुड़ेंगे। और जब बिछुड़ेंगे तो दुख होगा, बिछुड़ने का दुख होगा। जिन्हें हम, दुख का अर्थ यही है, जिन्हें हम नहीं छोड़ना चाहते वो छूटते। तो भगवान कहते हैं उम्र किसी की कितनी भी हो, ब्रह्मा से लेकर साधारण जीव जंतु तक भी सब जन्म और मृत्यु के फेरे में आएँगे, सबकी जन्म सबकी मृत्यु होगी। इसलिए भगवान कहते हैं एकमात्र जो संसार से जुड़ा है वो तो काल के वशीभूत होगा, काल के अधीन होगा, और जो परमात्मा से जुड़ा है वो कालातीत होगा, कालातीत होगा। तो शरीर को मान लिया कि मैं शरीर हूं, तो शरीर के साथ सुख दुख, संयोग वियोग, जन्म मृत्यु। और अगर शरीर के साथ जो चेतना है, हमारी आत्मा है, परमात्मा है, उस परमात्मा से संबंध जोड़ा तो कालातीत हो गए, जन्म मृत्यु से मुक्त हो गए। आत्मा का ना जन्म है ना आत्मा की मृत्यु। और जब जन्म मृत्यु नहीं है तो दुख से मुक्त हो गए, दुख से मुक्त हो गए। शरीर के साथ तादात्म्य रहेगा तो दुख होगा, अशांति होगी, पीड़ा होगा, भय होगा। लेकिन अगर आत्मा के साथ जोड़ो तो दुख से मुक्त हो जाएँगे, क्योंकि आत्मा की जन्म मृत्यु से मुक्त हो गए। और देखो, हम सब के दुख का कारण मुख्य यही है कि शरीर के साथ हमने तादात्म्य बनाया, और शरीर के साथ तादात्म्य बनाया तो शरीर के साथ साथ संसार के जो व्यक्ति वस्तु हैं उनके साथ तादात्म्य बना, उनकी चाह पैदा हुई, और उनकी चाह पैदा हुई तो उनका संयोग वियोग हुआ, मिले तो सुख, वियोग हुआ तो दुख। और उनकी कोई सीमा नहीं। कभी आदमी नहीं कह पाता संसार की किसी वस्तु विषय भोग से व्यक्ति ये नहीं कह पाता बस जितना मिलता हो, कभी तृप्ति है ही नहीं, सदा अतृप्त रहता व्यक्ति, सदा अतृप्त। और सदा अतृप्त का अर्थ है सदा दुख, सदा अशांति, सदा मांग, सदा चाह।
तो भगवान कहते हैं, तृप्त वही हो पाता जो शरीर से तादात्म्य हटा के आत्मा के साथ युक्त हो जाए। संसार की व्यक्ति वस्तु से हटा के, शरीर इंद्रियाओं से अपने को हटा के आत्मा के साथ युक्त हो जाए। और जो आत्मा के साथ युक्त हुआ, शरीर मन बुद्धि संसार से अयुक्त हुआ, आत्मा से युक्त हुआ, तो वो जन्म मृत्यु से मुक्त हुआ, वो कालातीत हुआ। और जो काल जन्म मृत्यु से मुक्त हुआ, कालातीत मुक्त हुआ, परमात्मा से जुड़ा, उसके जीवन में दुख का अभाव हो गया, वो दुख से मुक्त हो, उसका दुख का अब कोई कारण नहीं रहा। यथार्थ में वहाँ सुख है नहीं, उनमें है नहीं, लेकिन आदमी मान रहा है। वस्तु वहाँ दिख रही है लेकिन वस्तु वहाँ है नहीं, जहाँ दिख रही है वहाँ है नहीं। उत-, ऐसी ही स्थिति है जैसे हम दर्पण में अपना मुँह देखें, दर्पण में अपना मुँह देखें, कोई बच्चा दर्पण के सामने बैठा, दर्पण के सामने बैठा छोटा बच्चा, तो दर्पण में उसे अपना प्रतिबिंब दिख रहा, अपना चेहरा दिख रहा, सामने दिख रहा, दूसरा बच्चा भी बैठा हुआ दिख रहा। तो ये छोटा बच्चा दर्पण के बच्चे को पकड़ना चाहता है, उसको छूना चाहता है, तो वो जब सामने की तरफ हाथ बढ़ाए तो प्रतिबिंब में भी वैसी हाथ आगे की तरफ बढ़े, हाथ आगे की तरफ बढ़े। जब ये हाथ बढ़ाए तो उस अंदर के प्रतिबिंब से भी हाथ आगे की तरफ बढ़ रहा, वो पकड़ ना पा रहा। बच्चा रोने लगा। बच्चा जब रोने लगा कि इस बच्चे को, दूसरे बच्चे को वो पकड़ नहीं पा रहा है, रोने लगा, तो कहते हैं उसकी माँ ने देखा उसके रोने का कारण। माँ ने देखा उसके रोने का कारण क्या है कि बच्चा प्रतिबिंब के बच्चे को पकड़ना चाहता, पकड़ नहीं पा रहा। तो माँ ने उस बच्चे का हाथ उसके सिर पर ही रख दिया। जब उस बच्चे का हाथ उसके सिर पर ही रख दिया तो उसने प्रतिबिंब में देखा, दर्पण में देखा कि प्रतिबिंब में भी हाथ सिर पर आ गया, प्रतिबिंब में भी, शीशे के अंदर दर्पण में भी हाथ सिर पर आ गया, पकड़ लिया। दुनिया को पकड़ने दौड़ते हैं वो नहीं पकड़ पाते हैं, जो स्वयं को पकड़ लेते हैं वो दुनिया को पकड़ लेते हैं। जिन्होंने स्वयं को जाना उन्हें संसार को जाना, जिन्होंने स्वयं को के साथ संबंध जोड़ा उन्होंने संसार से जोड़ा। और स्वयं का अर्थ है अपनी आत्मा से। शरीर को पकड़ने का कोई उपाय, शरीर तो दर्पण की तरह है, ये प्रतिबिंबित हो रहा लेकिन यथार्थ में है नहीं।
है नहीं। और हम प्रतिबिंबों से ही लड़ रहे हैं। प्रतिबिंबों से ही सुख मिल रहा, प्रतिबिंबों से दुख मिल रहा। प्रतिबिंबों के साथ संयोग, प्रतिबिंबों के साथ वियोग। लेकिन ये सब बाहर के ये सब प्रतिबिंब है, ना इनमें सुख है, ना दुख है। आप नदी झील के किनारे जाए, छोटी सी झील में सारा आकाश झांक रहा है। तारे दिख रहे, सूरज, चंद्रमा दिख रहा, लेकिन उस झील में तारे होते नहीं है, चंद्रमा होता नहीं, वो तो आकाश में दिख रहा है। तो कहते हैं मुल्ला नसरुद्दीन के बारे में कि मुल्ला नसरुद्दीन का रमज़ान का महीना, वो गया कुछ खोज बाज़ार से सामान खरीदने तो उसने देखा एक कुएँ के पास से निकला, उसने देखा इस चंद्रमा तो कुएँ के अंदर है। अब चंद्रमा तो कुएँ के अंदर है तो इस चंद्रमा को हम देखेंगे कैसे? और सभी लोगों को देखे, रमज़ान का व्रत तोड़ेंगे, रमज़ान का महीना है, रमज़ान का व्रत तोड़ेंगे तो चाँद को देख के ही तो व्रत तोड़ेंगे। और चाँद कुएँ में गिर गया, चाँद कुएँ में गिर गया तो लोग देखेंगे कैसे? कहते हैं मुल्ला अपने घर से ले आया रस्सी और कांटा, रस्सी और कांटा ले आया कि इस चाँद को बाहर निकालना है। अब चाँद को बाहर निकालने के लिए रस्सी और रस्सा और कांटा ले आया, उसने डाला कुएँ में। उसने डाला कुएँ में रस्सी और कांटा डाला कुएँ में, लेकिन जब रस्सी और कांटे को कुएँ में डाला तो उसे लगा कि चाँद फंस गया। चाँद फंस गया, फिर निकालना है। और जब उसे खींचने लगा तो खींच ना सका, क्योंकि वो कांटा कहीं नीचे किसी पत्थर में उलझ गया, किसी पत्थर के साथ कांटा उलझ गया। तो उसको लगा क्योंकि चाँद तो बहुत भारी है, चाँद बहुत भारी है, ऐसे अकेले हमारे हाथों निकलना बहुत मुश्किल है। खूब ताकत लगाने लगा, खूब ताकत लगाने लगा, परिणाम किया हुआ कि वो रस्सी टूट जाती और रस्सी टूट के वो नीचे गिर जाता, वो कुएँ से नीचे गिर जाता। और जब कुएँ से नीचे गिर गया चोट लग गई, लेकिन कुएँ से जब नीचे गिरा, नीचे जाके गिरा, उसका दृष्टि ऊपर गई, आकाश की तरफ़ उसकी दृष्टि गई तो कहा चलो चोट तो लगी, लेकिन कम से कम हमने चंद्रमा तो निकाल लिया, चाँद को तो निकाल लिया कुएँ से, क्योंकि आकाश में दिख गया चाँद। आकाश में चाँद दिखा तो उसने कहा मैंने कुएँ से चाँद को निकाल लिया। चोट तो लगी, सिर फूट गया, हाथ पैर टूट गए, लेकिन कुएँ से उसने कहा हमने चाँद को निकाल लिया। ऐसे ही व्यक्ति भगवान कहते हैं कि वस्तु कहीं है और कहीं दिख रहा। आज मैं यहीं विराम करते हैं। मेरा स्वास्थ्य थोड़ा ठीक नहीं लग रहा। मेरा सभी को प्रणाम। हरिओम।